हेलो फ्रेंज एस चांद पब्लिकेशन के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है मैं श्रियान्स कोठारी ले के हाँ दोस्तों वर्बल और नॉन वर्बल रीजनिंग की एक बहुत ही बहतरीन गिताब आप लोगों के लिए दोस्तों उसका चैप्टर नंबर सेकेंड है एनलोगी और एनलोगी बहुत इंपोर्टन इस चैप्टर है क्योंकि इसके क्वेशन्स अगर S.S.C का कोई भी एक्जाम ले लिजा दोस्तों तो कम से कम 3-4-5 क्वेशन्स आपको प्रीम मिलेंगे तो इतना इंपोर्टन चैप्टर है तो देर गिस बात की है चलिए मैं लिए चलता हूँ दोस्तों चैप्टर के बारे में कुछ बताने के लिए एनलोगी का मतलब होता है कि अगर ये चीज इस से मिलती जुलती है कोई सिमिलारिटी नजर आती है तो किस की किस के साथ आती है इस तरह के क्वेशन में कुछ बेसिक चीज़ें आपको बता दूँ जैसे इसमें आप देख सकते हैं कंट्री और कैपिटल की अनलोगी पूछते हैं आप से यानि अफगानिस्तान अगर कापिटल है अफगानिस्तान की कैपिटल अगर कापिटल है तो चाइना की कैपिटल बीजिंग है उसी प्रकार से रश्या की मॉस्को है इसके बाद दोस्तों स्टेट अन क्यापिटल भारत के जतने राज्ये हैं उनकी क्यापिटल की बात होती है तमिल नाडू की चेन्नाई है महारास्टरा की मुंबई है आसाम की दिस्पुर है तो ये ऐसे समझे है कि अगर ये रीजनिंग का टॉपिक आपको करना है तो आपका जनरल अवेरनेस भी अच्छा होना चाहिए जनरल स्टडीज आपका स्ट्रॉंग होना चाहिए अभी पता चलेगा थोड़ा इंगलिश भी स्ट्रॉंग चाहिए देखते हैं और किस प्रकार क्या सकते हैं जैसे country की currency इंडिया की currency रुपी है जपान की yen है USA की dollar है ठीक इसी प्रकार से barometer का जो measurement है वो pressure के रूप मे होता है यह प्रेशर को measure करने के लिए barometer चाहिए और earthquake को measure करने के लिए seismograph चाहिए mass को अगर आपको measure करना है weigh करना है तो आपको balance चाहिए speed को पता लगाना है तो odometer चाहिए इस तरीके से quantity और उसकी unit के question बनते हैं अगर आप बात करते है energy की unit क्या है joule है power की unit क्या है current क्या है ampere है conductivity क्या है मोह आपको ध्यान होगा जैसे resistance की ohm होती है individual and group इसे हम अंग्रेजी में collective noun भी कहते है जैसे soldiers की army बन जाती है sailors का crew बन जाता है sheep का flock बन जाता है musician का एक band बन जाता है robbers की gang बन जाती है man बहुत सारे हों तो crowd बन जाता है तो ये चीजे हमें ध्यान रखनी है और अच्छी बात मज़े की बात दोस्तों इस किताब के इस chapter के starting में सब कुछ दे रखा है तो बहुत सारा general knowledge भी इससे improve हो जाती है और देखते दोस्तों किस प्रकार के रहेंगे जैसे animal और उसके young ones यानि cow का बच्छडा होता है calf, sheep का होता है lamb, insect का लारवा इसी प्रकार से male और female पुरुष और strilling और purling जिसको आप कहते हैं जैसे brother और sister colt का philly bullock का heifer, wizard का witch lord का lady cock का hen, मुर्गा और मुर्गी animals और उनके movement यानि कि जो animals हैं वो कैसे चलते हैं उनके चलने से किस प्रकार की आवाज आती है जैसे elephant का movement है उसको emble कहते है duck जो है वो waddle करती है cock जो है वो strut करता है mouse को scamper कहते है तो ये words अगर नहीं पढ़े हैं अभी किताब देखिएगा सारे words दे रखे हैं आपको थोड़ा थोड़ा dictionary में सर्च कर लीजेगा चलिए और देखते हैं साब lion actually आवाज करता है रोर की donkey आवाज करता है ब्रे की cat मियाओ करती है आपको पता होगा owl हूट करता है monkey गिबर करता है तो ये words हमें ध्यान होना है चाहिए individual and class lizard is a type of reptile man is a mammal ostrich is a bird snake is a reptile cup is a part of a type of crockery shirt is a part of a type of garment individual and dwelling place वो रहते कहा है उनके घर को क्या कहा जाता है जैसे dog के घर को cannell कहा जाता है eagle के घर को ID कहा जाता है Eskimo आपको ध्यान होगा igloo में रहते हैं mouse hole में रहते हैं बिल बना के gypsy caravan में रहते हैं lunatic asylum में रहते हैं owl barn में रहता है तो ये आपको पता होना चाहिए अच्छा इसी तरीके से उनको रखा कहा जाता है एक तो उनका घर होता है एक उनको place कहा जाता है रखा कहा जाता है जैसे car को कहा रखोगे अब garage में रखोगे animals को कहा रखोगे अब zoo में रखोगे bees के लिए appi area आता है clothes के लिए wardrobe आता है birds के लिए aviary आता है fish के लिए aquarium आता है ये हम लोग रखते हैं उस place की बात हो रही है इस तरह से games and place of playing game आप खेलोगे कहाँ आपको पता है badminton कहाँ खेलते हैं court में खेलते हैं boxing कहाँ करते हो, ring में करते हो sketching कहाँ करते हो, ring में करते हो याद रखना ही है exercise कहाँ होती है, gymnasium में wrestling के लिए word होता है arena worker और tool कौन कौन सा, कौन व्यक्ती जो है कौन सा tool यूज लेने वाला है example के तोर पे carpenter आरी चलाते हैं, saw उसे कहते है doctor के कान में लगाता है stethoscope, chef बिना knife के क्या करेगा बताओ, farmer plaw का प्रयोग करता है, hull चलाता है tailor के पास needle होती है wood cutter x यानि कुलहाड़ी की बात करता है tool and action अब आपने देखा कि कौन व्यक्ती कौन सा tool चलाएगा वो tool करेगा क्या जैसे needles you करेगी binoculars आपको पता है view करेंगे auger bore करेगा gun shoot करेगी spade से आप क्या करोगे dick करोगे, pen से आप क्या करोगे right करोगे x से grind करोगे so ये हमें पता होना चाहिए कौन सा tool क्या काम आ रहा है कौन व्यक्ती कहां काम करता है जैसे farmer कहां काम करता है field में doctor कहां काम करता है hospital में painter कहां paint करता है gallery में waiter कहां होता है restaurant में grocer shop में mechanic garage में mason क्या बनाता है product wall आपको ध्यान होगा mason यहनी जो कारिगर होता है जो मजदूर होता है वो जैसे editor क्या बनाता है newspaper तयार करता है farmer क्या तयार करता है crop तयार करता है producer एक film को तयार करता है author एक book को तयार करता है poet एक poem को तयार करता है teacher actually आपको education देता है चलिए सहाब raw material और उसका product जैसे glass से बनता है आपका prism milk से बनता है आपका butter leather अगर material होगा तो बनेगा shoes wood से बनता है furniture wool से आपका pullover बनता है jute से आपका sack यानि बोरा बनता है sugar cane से आपकी jaggery यानि की गुड़ बनती है part and hole छोटा सा part उसका और hole यानि complete nib is a part of pen lead is a part of pencil room is a part of house pedal is a part of bicycle blade is a part of fan चलिए pair relationship pair relationship मतलब shoes का जैसा क्या होता है socks भई जोता जूता मुझा तो एक साथ पहन होगे आप shirt के साथ क्या पहन होगे trousers पहन होगे chair होगी तो table भी होगी pencil होगी तो eraser भी होगी lock होगी तो उसका key भी होगी study and topics आपको ये पता होना चीए कि कौन सी चीज की study को क्या कहते हैं हम लोग जैसे आप यहां देख सकते हैं birds की study को क्या कहते है ornithology disease की study को क्या कहते है pathology future की study को लिए astrology soil के लिए pedology moon के लिए selenography artifacts के लिए archaeology इसे रिसे amphibians के लिए harpetology word और उसकी intensity यानि कई बार क्या होता है कि एक word है और उसको और जादा intensify करके कहा गया है जैसे anger से भी बड़ा intensify word कि है rage wish इच्छा desire तीवर इच्छा famous है उससे भी बड़ी बाद renowned है touch करना और उससे जादा intensity हो तो push करना quarrel यानि छोटा मोटा जगड़ा war यानि लड़ाई हो जाए error यानि छोटी सी गलती blunder बहुत बड़ी गलती word और उसके synonym वो कहां रहते हैं मतलब वो उसके synonym का मतलब है samanarthi यानि परियायवाची शब्द abode यानि वहां रहते हैं dwelling blend करने को क्या कहते हैं mix करना कहते है sedate भी शान्त करना, calm भी शान्त करना fears भी हिंसक और violent भी हिंसक brim यानि किनारा, edge यानि किराना fallacy और illusion दोनों का मतलब है भ्रह्म dearth यानि कमी, scarcity यानि कमी antonym भी आ जाते हैं exam में attack करना उसका उल्टा होता है defend करना shallow यानि उतला, deep यानि गहरा worst यानि सबसे खराब, best यानि सबसे अच्छा expand यानि बढ़ाना, condense यानि कम कर देना peace यानि शान्ती, chaos यानि sure शराबा create करना, उसका उल्टा, destroy करना चली, तो यहां हम देखते हैं कि exam के लिए exercise second A में देखते हैं fear और fear से क्या होता है threat, यानि fear यानि डर और उससे भैभीत हो जाते हैं आप लो so anger, anger से क्या हो जाते हैं दोस्तों provocation, provocation का मतलब उकसाना अगर बहुत ज़्यादा गुसा आएगा तो आप उकसा दिये जाओगे, मतलब और कुछ कारे कर दोगे गलत कारे कर दोगे so fear से threat होता है, anger से provocation होता है answer is C election में manifesto काम आता है meeting में क्या होता है, meeting में उसका agenda होता है manifesto का मतलब तो पता ही होगा आप लोगों को गोशना पत्र चलिए, एक साई second B में देखते हैं दोस्तों question number 10 देखिएगा professor क्या करता है, lecture प्रोवाइड करता है so doctor hospital थोड़ी प्रोवाइड करता है बीमारी थोड़ी देता है, हाँ वो एक medicine प्रोवाइड करता है वो patient प्रोवाइड नहीं करता है night angel आपको पता होना चाहिए दोस्तों night angel एक चिडिया का नाम है, एक पक्षी का नाम है और उसकी आवाज को क्या कहते है, warble तो फिर frog की आवाज को क्या बोलते है, crow sound आपको ध्यान होना है चाहिए second sea exercise देखते हैं दोस्तों nails का pair, nails क्या होता है दोस्तों nails आप क्या होते हैं, नाखून और नाखून को तराशने को कहते है, उसको shape देने को कहते है pair, so नाखून को तराशना यानि कि उसको shape देने को कहते है pair, ठीक उसी प्रकार से mustache यानि मूचें, मूचें को cut करने को shape नहीं देना कहते shave तो बिल्कुल ही खतम कर देना blow तो हवा मार देना, clip करना clip यानि उसको एक अच्छा shape दे देना so mustache यानि मुच्छों को shape देने के लिए clip और नाखुनों को shape देने के लिए pair ये words हमें ध्यान होने चाहिए ये एक अच्छा question है दोस्तों heart का है pericardium तो brain का क्या है दोस्तों actually heart यानि दिल, दिल में जो boni part होता है, what is boni part boni part मतलब जो bone वाला पार्ट होता है, जो हड़ी वाला पार्ट होता है, उसे कहते है pericardium so brain, देखो skull is not part of brain boni part of brain is known as cranium cranium, ये देखे, जीके भी हो गया आपका, और साथ में reasoning भी होगे, आपको पता होना चीए bones तो bones ही होती है, head हमारा दिमाग सिर होता है, और skull actually दिमाग के अंदर का part है, मतलब उसको वो base देता है, लेकिन जो brain के अंदर आपका part होता है boni, उसे कहते है cranium, चलिए second exercise की बात करते हैं दोस्तों, हर exercise में से दो question में करवा रहा हूँ जिससे की आपको अच्छी practice मिल जाए, ecology दोस्तों, ecology is related to environment, यह नहीं environment की अगर study करने ही तो ecology पर histology, दोस्तों histology का ध्यान रखना, history से कोई लिना देना नहीं है, histology is basically tissues, आपके जो body tissues होते हैं उस tissues की study करने को histology कहते हैं so history तो खुदी अपने आप में एक subject है भाई, histology history से मत जोड़ देना exam में blood is related to circulation blood actually किस काम आता है दोस्तों, circulation के काम आता है, circulation का मतलब आपके अंदर अगर oxygen circulate हो रही है, तो वो किस के माध्यम से हो रही है, दोस्तों, blood के लिए आपके अंदर अगर blood sugar है तो वो sugar blood के माध्यम से जा रही है अगर आपको कोई medicine लेनी है कुछ medicines blood के माध्यम से पूरे body में पहुँच जाती है ठीक उसी प्रकार से hormones का excretion होता है लेकिन hormones क्या काम आते है hormones coordination के काम आता है, blood circulation के काम आता है exercise second E की बात करते हैं दोस्तों institute और academy ये दोनों के दोनों क्या है synonyms है ठीक उसी प्रकार से decree आपको पता होना चाहिए decree किसे कहते है दोस्तों decree कहते है हम यूँ समझिए decree होता है आपका कोई court जब order देता है उसे decree कहा जाता है तो ठीक उसी प्रकार से decree को synonym होता है mandate अगर court ने कोई judgment दिया है जज नहीं judgment दिया है उसे mandate कहते है so question number 3 का answer D हो गया door से आवाज आती है bang करके तो आप सोचिए chain से कैसी आवाज आती है clank तो chain की आवाज को clank कहते है door की आवाज को bang कहते है आती को आप cook करते है तो बताइए meat को क्या करते है meat को हम roast करते है chopper से meat को हम cut करते है snapper आपने देखा होगा snapper क्या होता है दोस्तों snapper आपने कभी देखा हो तो जो nuts को crack करने का एक जो sarota word सुनाओ so nuts को crack करने के लिए snapper है और meet को cut करने के लिए चौपर है हमको ये चीजों के बारे में ध्यान होना मैंने chapter जब शूरू किया था तब ये जरूर बताया था कि आपको चीजों के बारे में idea होना चाहिए मैं आपको basic basic चीज़ें cover कर वा रहा हूं चलिए आगे देखते हैं दोस्तों exercise 2G की बात करते है mad यानि पागल और insane यानि बड़ा पागल यानि mad की intensity को बढ़ा दिया, तो red की intensity को pink थोड़ी कर देंगे, और ये तो बिल्कुल उल्टे है, brave का मतलब होता है बहादुर, और timid का मतलब होता है, कमजोर या फिर डर पोक healthy को fat नहीं कहते हैं, लेकिन slim को thin कह सकते हैं, बचिसलिम यानि पतला है और thin यानि बहुत पतला है, तो इसका answer क्या हो जाएगा, D geology, दोस्तों geology actually क्या है earth की study है, architect तो building की study नहीं है aquarium fish की study नहीं है, biology, science की study नहीं है, हाँ, archaeology है, वो artifacts की study artifacts है नहीं, जो बहुत सारे buildings और आदी, बहुत सारे पुराने बने रहते हैं उन चीजों की study को कहते हैं, हम archaeology, पुरा तत्तो विभाग जिसे आप कहते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं, दोस्तों, second edge की बात करते हैं, देखिएगा आपको इसके जैसा pair निकालना है, large और large से भी बढ़ा अगर विशाल कहें, तो enormous अब big से बढ़ा small तो होगा नहीं less से बढ़ा greater होगा नहीं regal और royal तो चीज़ें ही अलग है plump यानि थुल्थुला fat यानि मोटा, यानि flat का intensity बढ़ा दिया, यानि question number 6 का B हो जाएगा egg is a constitute of omelet omelet बनेगा किस से, egg से बनेगा, क्या river dam से बनेगी, नहीं साब classroom के अंडर individual students होते हैं, तो इनकी individuality अलग-अलग रहती है student को कम जादा कर सकते हो omelet से egg को कम जादा कर सकते हो, नहीं कर सकते है, salad से onion को कम जादा कर सकते है, लेकिन omelet से एक को नहीं अलग कर सकते हैं, तो इनका मतलब ही नहीं है, हमें तो ये देखना है, pottery clay, clay से pottery बनेगी और उसको clay को आप अलग भी नहीं कर पाऊगे so इस cancer क्या हो जाएगा, 35 का C हो जाएगा 2i, 9th exercise आख चुकी दोस्तों अगर ability है तो appointment है, यानि appointment का basis क्या है ability बहुत सा लोगों के पास है, लेकिन उस ability में judge करके आपको appointment दिया जाता है, अब ज़रा देखे punishment में judge करके transfer दिया जाता है, क्या? नहीं जिया जाता money को judge करके business दिया जाता है, बोलने में अजीब सा लग रहा है success को judge करके examination दिया जाता है, ये अजीब लग रहा है हाँ, merit को judge करके promotion दिया जाता है ये विल्कुल सही है चलिए आगे देखते हैं दोस्तों ये question आचुका है BBS 2004 में botany is study of plants तो बताइए इन में से कौन सा होगा आपको पता होना चाहिए entomology is study of insects so question 41 का क्या हो जाएगा D हो जाएगा चलिए आगे question करते हैं दोस्तों 2J आचुका है 10th exercise है 2nd chapter की आपके reasoning के book की इंद्र, भगवान इंद्र जो है rainfall के देवता कहलाते है God of rainfall कहलाते है Shiv को creation नहीं destroy का बोलते है आपको ध्यान होगा Shakespeare को तो बगवान ही ना बोलो और Venus तो love के God है हाँ, Venus भी love के God है और Cupid भी love के God है So 10 का क्या हो जाएगा C आपने सुना होगा इसके बारे में Jupiter is a planet and sparrow is a bird Yamuna is a river Everest is a peak Chilka is a lake तो तो सारे ये answer हो जाएगे हाँ, ये जरूर है Jupiter is the largest planet क्या sparrow largest bird है, बिल्कुल नहीं Yamuna largest river है, बिल्कुल नहीं Chilka largest lake है, वर्ल्ड की बिल्कुल भी नहीं हाँ, Everest जो है highest peak है So 48 का क्या हो जाएगा D for Delhi आजाते दोस्तों, second के K में यहाँ कुछ अलग टाइप से question है वो हमें ध्यान रखने आपको यह समझना पड़ेगा question कैसे हैं दोस्तों, देखेगा आपको अब दो शब्द का प्रियोग करना है Inert का किसी प्रकार से जिस प्रकार से word होता है वैसा ही active के साथ हो तो inert और active, इन दोनों को देखते वैसा लगता है कि inert और static यह दोनों ही चीज़ें रुकी हुई सी है active और dynamic तो मुझे लगता है बी इदर से ले लूँ, इदर से 1 ले लूँ जरा 1 B है कभी answer यह देखेए साथ 1 B आपको समझ में आना चाहिए static और inert यह दोनों एक दूसरे के synonym हो गए active और dynamic यह दोनों एक दूसरे के synonym हो गए तो इसका answer क्या हो गया 6 का A आगया शायद आपको समझ आई जाएगा इसको देखेगा पपी जो है ना वो डॉग का बच्चा है लैम्ब जो है वो गोट का बच्चा है और इसके अलावा कुछ है नहीं 35 का answer हो जाएगा हमारे पास 2 A that is first वाला चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों 2 L पे आचुके हैं हम लो क्लच, ब्रेक और हॉर्न यह तीनों चीज़े हैं किस चीज में मिलेंगी आपको सीधी सी बात है कार में मिलेंगी आपको which of the following is same as ode, ballad, lyric यह आपको पता होना चीज़े सब poems के type है अलग-अलग प्रकार की poems है और sonnet भी एक type of poem है इसलिए answer क्या हो जाएगा 41 का C चलिए अब आपको देखना है कि love, respect और sympathy यह तीनों एक दूसरे के साथ किस रूप में connected है इन तीनों के बीच में common कौन सा portion है तो आपको पता होगा feelings, respect कोई feelings नहीं है they cannot be displayed आप यह बताएए उनको display नहीं कर सकते आप यह अंदर से आने वाली बात है love, respect और sympathy they cannot be displayed petrol, phosphorus और cooking gas वैसे cooking gas और petrol तो commonly आपको पता है phosphorus भी होता है और यह सारे के सारे क्या है देखो phosphorus फ्यूल तो नहीं होगा लेकिन जो marches जलाते है marches उसमें phosphorus का प्रयोग होता है they are highly inflammable बिल्कुल जुलन शील होते है जल जाते हैं बात पे है कि नहीं चलिए साब अगली exercise करते है टू एन डॉग और squirrel आप देखेगा दोनों के tail होती है हमें ऐसा कोई pair ढूणना है ऐसा कोई group ढूणना है जिसमें इस तरह का connection आ रहा हो dog प्लस squirrel दोनों के tail है cottage और hut दोनों के palace है fish और crocodile दोनों water में है बड़ दोनों के water ऐसा तो नहीं बोल सकते है ox और horse horse के तो horn यानि सिर्ख सिंग नहीं होते truck और scooter दोनों के gear होते है ये बिलकुल सही है same connection है जैसे dog और squirrel यानि गिलहरी दोनों के tail होती है truck और scooter दोनों के gears होते है morning के बाद evening और evening के बाद dusk होता है ठीक उसी प्रकार से triangle के बाद नहीं summer के बाद winter के बाद autumn होता है यानि 23 का क्या हो जाएगा C4 cat हो जाएगा चलिए सब 2-0 अब आ जाते हैं कुछ number पे दोस्तों number के questions कैसे करने पिछली वाली exercise कहें दे या यूं कहें पिछला वाला chapter अगर आपने बढ़ा था वहां बहुत सारी चीज़ें हमने सिखाई थी और वही चीज़ें आगे बढ़ा रहें तो अगर वो वीडियो नहीं देखा है तो पहले वो वीडियो देख के आई है चलिए हम बात करते है 121 दोस्तों 11 का square है और ये 12 खोद है ये 5 का square है तो ये 6 खोद होना चाहिए ये लीजे साब आप समझे होंगे ये 11 का square और ये 12 ये 5 का square और ये 6 चलिए साब देखो 1 प्लस 1 करूँ तो होगा नहीं 1 और 1 सेम है एक की चीज समझ में आरे दोस्तों मुझे 1 का square भी 1 होता है और 25 का square होता है आपका 625 तो इसका 14 का answer क्या हो जाएगा D4 दिल्ली चलिए आगे चलते हैं दोस्तों अगले question पे अगली exercise है आपकी 2P इस तरह के question कैसे करें अगर आपको series याद है जो मैंने completion of series का chapter पढ़ाया था ठीक उसी प्रकार से चलेंगे हम ध्यान से देखेंगे हम दोस्तों A मैंसे एक कम हो गया Z और S मैंसे एक बढ़ गया T T मैंसे एक कम हो गया S और N मैंसे एक बढ़ गया O यानि कि इधर minus 1 minus 1 plus 1 तो अब आपको देखना है M M आता है N से सॉरी हम उल्टा इधर देखना है न तो M से minus 1 करिये जरा L तो ये तो खतम हो गया ये भी खतम हो गया अच्छा अब बचे क्या दोनों ये दोनों ही बचे ज्यान से देखेगा M से minus 1 करके हो गया इन दोनों को देखने की जरुद नहीं क्योंकि TT दोनों में आ रहा है B से M, N, O, B, C logic समझा आया के नहीं वापिस देखेगा द्यान से देखेगा मिर को पहले वाले का minus 1 देखना है आखरी वाले का plus 1 देखना है द्यान समझेगा M से पहले J, K, L, M तो इसको तो cut कर देते हैं sorry N को cut कर देते हैं N को cut कर देते हैं अच्छा उसके बाद हमें सिर्फ देखना था S और U U के लिए R तो आएगा नहीं इसको भी cut कर देते हैं अब इन दोनों में ही अपना answer घूम रहा है आखरी वाले में प्लस वन किया है M, N, O A, B, C C answer हो जाएगा इसका ओके इसको हम करने की कोशिश करते हैं देखिएगा अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आप ऐसा पाएंगे C, B minus 1 ऐसे करते हैं T, U R, S K, L एक एक छोड़ के minus 1 चल रहा है तो अब मुरको E चाहिए E कहां से आता है देखिएगा या यूँ कह दूँ पहला, दूसरा, तीसरा एक एक गाप है एक, एक, एक actually E तो मैं चेकी नहीं कर पाऊँगा मैं अगर सिर्फ इनको देखता हूँ ध्यान से देखेगा इनको देखता हूँ, right C से जस्ट पहले आता है B तो यह तो मेरा कैंसल हो गया क्योंकि यहां क्या आया है A आया है G, E, F, G, H F, F चाहिए नहीं यहां पे इसको भी छुट्टी करो इसको भी छुट्टी करो यह आंसर आ गया भाई मुझे ऐसा ऐल्फबेट चाहिए था C से बिलकुल पहले वाला B G से बिलकुल बाला वाला F, E, F, G, H F, I, G तो question number 30 का आंसर क्या हो जाता है B हो जाता है तो दोस्तों इस प्रकार से इस तरीके के questions एक्जाम में आते हैं जिसमें कुछ coding का part आजाता है कुछ mathematical operations आ जाते हैं और कुछ directly हमें general knowledge या English के synonym, antonym ध्यान होने चाहिए बड़ ये सारे questions जो हैं आपके exam के लिए बहुत जरूरी है तो अभी के अभी book उठाईए और सारे question कर डालिए सबसे अच्छी बात क्या है इस किताब की इसमें सारे के सारे solution दे रखें answer नहीं solution दे रखें तो आप कहीं अटक जाते हैं तो solution देखिए चलिए यहां लेते हैं अलविदा अगले वीडियो में मिलते हैं thank you and take care अलविदा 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 आप